दोस्तों, एक जुलाई से जो नया कानून पूरे देश में लागू किया गया है, दोस्तों उस कानून में एक खास बात यह है कि पुलिस प्रशासन जो मनमानी करती थी, जांच के दौरान, इन्वेस्टिगेशन के दौरान, डायरी के दौरान, एफआईआर लेने के दौरान, आवेदन लेने के दौरान सभी पे लगाम लगाने की कोशिश की गई है। और दोस्तों इस तरह से लगाम लगाने की कोशिश की गई है कि अब पुलिस प्रशासन चाह के भी जांच के नाम पे, डायरी के नाम पे, छापेमारी के नाम पे, आवेदन लेने के नाम पे न तो एक रुपया ले पाएगी और न ही लोगों को धमका पाएगी और न ही झूठे तरीके से फंसा पाएगी और न ही किसी को गरिया पाएगी। दोस्तों इसी चीज़ की जानकारी देने के लिए हमारे साथ पटना हाई कोर्ट के वकील भुवनेश्वर महतो जी हैं। बहुत बहुत स्वागत है सर आपका।
आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद और सभी दर्शकों को हमारे तरफ से नमस्कार। और मैं आपको बता देना चाहता हूं कि ये जो एक जुलाई चौबीस से जो नया कानून आया है, तीनों कानून, इसमें बदलाव किया गया और ख़ास बदलाव है कि police जो पहले मनमानी करती थी, वो मनमानी पर पूर्ण रूपेण इस पर संभवतः अंकुश लग जाएगा। पहले क्या होता था कि पुलिस इन्वेस्टिगेशन के दौरान जहाँ कहीं भी जाती थी तो वहाँ पे आ, कोई वीडियोग्राफी वो उसके द्वारा नहीं किया जाता था और फिर उसमें वो मनमानी उनके द्वारा होता था। जैसे बहुत सारे लोगों से मैंने सुना कि जैसे डायरी उनको लिखना है तो पुलिस स्टेशन में ही बैठ कर के चार पांच व्यक्ति उस गांव का जो उस घटना स्थल के इर्द गिर्द का है उसका नाम उस पर लिख देते थे और वो लिखते थे कि इन्होंने ये ये बात बताई और कोई भी उल्लेखनीय बात इन्होंने नहीं बताया। अब वो नहीं चलेगा। अब पुलिस को जो है अगर इन्वेस्टिगेशन करना है तो उसका इंटायर वीडियोग्राफी होना चाहिए। इंटायर का मतलब कि शुरू से लेके अंत तक का साक्षी ने क्या कहा उस चीज़ को भी रिकॉर्ड करना होगा, पेन ड्राइव में रखना होगा और संबंधित न्यायालय में भेजना होगा।
वकील साहब, आप ये बता रहे हैं कि पुलिस केस दर्ज होने से लेकर के और इन्वेस्टिगेशन तक कोई भी स्टेप लेगी सबका वीडियोग्राफी होना है, कैसे?
जी जी, सबका वीडियोग्राफी होना इन्वेस्टिगेशन का वो मैं बताता हूँ कि जैसे अगर पुलिस जाती है घटनास्थल पर तो घटनास्थल पर जाती है तो वहाँ पे उसको वीडियोग्राफी करना है। इन्वेस्टिगेशन करने के लिए अगर जाती है, किसी से पूछताछ करना है तो वहाँ पे भी वीडियोग्राफी होना है। इसके अलावा इसमें यह भी व्यवस्था किया गया है कि अगर आप किसी पुलिस किसी के घर में जाती है कुछ चेक करने के लिए कि यहाँ कोई आपत्तिजनक सामान तो नहीं है, तो उस समय भी वीडियोग्राफी करना है। आप गाड़ी से जा रहे हैं फोर व्हीलर से, कभी कभी ऐसा सुनने को मिलता है कि किसी के साथ उसको दुश्मनी है और उसने पुलिस को अपने मेल में कर लिया, पुलिस वाला उस गाड़ी वाले को हाथ दिया, रुक गया गाड़ी और उसको चेकिंग करना शुरू किया, दूसरा पुलिस वाला उसमें जाके पिस्टल रख दिया या कोई मान के चलिए मादक पदार्थ उसमें रख दिया रख दिया और फिर वो पुलिस जो है उसका जब्ती सूची जो है बना लिया। जब्ती सूची में भी वह स्वतंत्र साक्ष्य, चूँकि वो तो गलत है बिल्कुल, तो कोई भी व्यक्ति उसका साक्षी बनने के लिए तैयार नहीं होगा। तो उसमें लिख दिया जाता है कि कोई भी स्वतंत्र साक्षी बनने के लिए तैयार नहीं हुआ, इसलिए मैंने फलाने चौकीदार को फलाने चौकीदार को साक्षी बनाकर इस जब्ती सूची को मैंने तैयार कर लिया, और उस व्यक्ति, वह निर्दोष व्यक्ति के खिलाफ केस बन जाता था, बेचारा बरसों जेल में सड़ता था। तो ये ऐसी ऐसी बातें हम लोग को, हम लोगों को सुनने को मिलता था। लेकिन अब वो ज़माना ख़त्म हो गया है। अगर आपकी गाड़ी को पुलिस तलाशी कर रही है तो उसको हर हालत में वीडियोग्राफी करना होगा, इंटायर, मतलब कि जैसे आप पहुँचे वहाँ पे, अगर उसे चेक करना है तो उसका ऑन होना चाहिए, पहले से ही चालू रहेगा।
पहले से ही चालू रहेगा कि गाड़ी आ रहा है, वीडियो चालू है।
हाँ, वीडियो चालू है, हम रोके या आप रोके, उसके बाद वीडियो चालू है अपना, उसको जहाँ चेक करना रुकना नहीं है।
अच्छा अच्छा अच्छा, बीच में रुके यार का नहीं वीडियो। अच्छा, हाँ हाँ,
और जब आप चल देंगे वहाँ से, तब जाके वीडियो को बंद कर देना है।
सवाल लेके आ रहे हैं। वीडियोग्राफी इस तरह से करना है दोस्तों कि पहले से वीडियो मोबाइल लेकर के चालू रहेंगे, वीडियो चालू रहेगा, और ये नहीं कि बीच में रोक लिए और कुछ डाल करके फिर बाद में चालू किया, ऐसा नहीं। पूरा वन वे में वीडियो रहेगा शुरू से अंत तक का, चाहे गाड़ी का चेकिंग हो और चाहे घर में जांच करने जाए,
चाहे घर में जांच करना हो, हर जगह वीडियोग्राफी अनिवार्य कर दिया गया है।
शुरू से ही घर में कैसे जाएगा कैमरा लेकर।
हाँ हाँ, घर में अगर आप जा रहे हैं, जैसे चेक करने के लिए आप जा रहे हैं, तो घर में जाने से पहले कभी पहले क्या होता था, कुछ लोगों के मुंह से आप भी सुने होंगे, हम भी सुने कि पुलिस क्या करती है कि दूसरे के दबाव में आकर के उसके घर पे चली गई और अपने साथ में कुछ आपत्तिजनक सामान लेके जाती है और वो कहती है तुम्हारे यहाँ से ही बरामद हुआ, और जब्ती सूची पर वहाँ दबाव डाल करके उन लोगों से सिग्नेचर करवा लिया जाता था। अब वो नहीं चलने को है। आपको घर में जाने से पहले शुरू में ही वहाँ से कैमरा ऑन करना है, घर में जाना है, सामान अगर कोई आपत्तिजनक मिलता है तो कोई दिक्कत नहीं है, उसका जब्ती सूची का भी वीडियोग्राफी होना चाहिए, सिग्नेचर का, हर चीज़ का। और फिर वहाँ से निकलिए, आप कैमरा को बंद कर दीजिए।
तो वकील साहब एक दिक्कत और रहता है कि आवेदन लेकर के जो जाते हैं पीड़ित लोग, तो बहुत थाना पे ये होता है कि हमारे थाना में ज़्यादा केस ना आ जाए या बहुत जगह पे घूस नहीं दिया, कमज़ोर है, पैरवी नहीं है, तो उसको आवेदन नहीं लिया जाता है, गरिया के भगा दिया जाता है थाना।
हम्म, हम्म।
naya Kanoon में कुछ है प्रावधान?
देखिए, अब ऑनलाइन का भी व्यवस्था हो गया। मान लीजिए कलकत्ता में है और घटना घटित हो गई, तो आपको क्या करना है कि वहीं से एफआईआर के लिए जो है ऑनलाइन आवेदन कर दीजिए, आपका एफआईआर जो है दर्ज हो जाएगा।
हाँ, नहीं, मान लीजिए रोसड़ा थाना क्षेत्र है, हम रोसड़े थाना क्षेत्र में किसी गांव में हम मेल करेंगे अपने परेशानी को, तब
हाँ, एकदम एकदम हो जाएगा। मेल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं थाना प्रभारी को।
व्हाट्सएप का भी मान्य होगा।
हाँ, व्हाट्सएप का अभी तो एक इसमें सबसे अच्छी बात यह है कि अगर पहले समन भेजना होता था तो समन जो है पहले डाक से या किसी व्यक्ति के माध्यम से जाता था, अब जो है व्हाट्सएप के माध्यम से भी समन भेजा जा सकता है।
तो जिससे क्या होगा कि समय का बचत होगा।
हाँ हाँ हाँ। थाना पे जाने की ज़रूरत नहीं है और घबराने की ज़रूरत नहीं है। आवेदन लेके जाएंगे, लेगा कि नहीं लेगा, भगा तो नहीं देगा। तो रोसड़ा थाना या जिस थाना क्षेत्र में है, मेल लीजिए थाना का, व्हाट्सअप नंबर लीजिए थाना प्रभारी का और उस पर व्हाट्सअप कीजिए। वो वैल्यूएबल उतना ही होगा जितना एक रिसीव किया हुआ आवेदन होता है।
बिल्कुल बिल्कुल। और इस कानून में एक और भी बात मैं दर्शकों को बताना चाहता हूँ कि पहले क्या होता था कि अगर कोई घटना घटित हो जाती थी सात साल से ऊपर की सज़ा वाला, तो उसमें फॉरेंसिक जांच टीम को जाना मैंडेटरी नहीं था, उसमें फॉरेंसिक वाले नहीं जाते थे। और ऐसा भी सुनने को मिला है कि फॉरेंसिक वाले को ये पुलिस वाले बुलाते भी नहीं थे, और वो लोग कोशिश कर, ऐसा मैं सुना हूँ लोगों हाँ, हाँ, हाँ।
बुलाते ही नहीं थे। सुना नहीं, हम लोग तो दिखाता है, वकील साहब देखते ही हैं। अरे कहीं लाश मिला, बड़ा पार्टी है, पैरवी वाला है, ताकतवर है, तो दो चार गो थाना को बुला लो ताकि पब्लिक हल्ला नहीं करे, कुछ नौटंकी करो। गरीब है तो दो गो पुलिस वाला को उठा के पोस्टमार्टम में भेज दो, जिसका नाम देगा उस पर केस दर्ज होगा। टेक्निकल तरीके से जांच नहीं होता है अपने यहाँ और नहीं होता था।
देखिए तो हाँ एकदम बिल्कुल आप सही कह रहे हैं। तो उसमें क्या होता था कि घटना स्थल पर पुलिस जाती थी, हाँ। ऐसा लोगों का कहना, जाती थी और वहाँ पे अगर लाश पड़ा हुआ है, हाँ। ठीक है, लाश को पोस्टमार्टम में भेज दिया, वहाँ कोई अगर साक्ष्य मिला है, एविडेंस मिला है, तो उसको क्या किया जाता था कि उसको नष्ट कर दिया जाता था। तो कभी आत्महत्या का मामला, कभी डूब जाने का मामला, कभी कुछ मामला, ये करके उस केस को जो है बिल्कुल कमज़ोर कर दिया जाता था। फॉरेंसिक में ये है कि अगर सात साल से ऊपर की सज़ा वाला कोई ऑफेंस है तो उसमें मैंडेटरी है कि फॉरेंसिक टीम को वहाँ जाना है और एविडेंस को कलेक्ट करना है और उसका रिपोर्ट जो है वो कोर्ट में देना है।
करना ही है।
लेकिन उस फॉरेंसिक जांच वाले जो जाएंगे और जो अपने अपना क्रियाकलाप करेंगे, वहाँ पे भी वीडियोग्राफी मैंडेटरी कर दिया गया है।
हाँ, निश्चित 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 रूप से वकील साहब जितना बात बताए हैं कि एक जुलाई से जो नया कानून लागू किया गया है दोस्तों, पुलिसिया व्यवस्था की कमी कहीं ना कहीं सरकार को पता थी कि किस तरह से पुलिस जो है जांच के नाम पे, छापेमारी के नाम पे और पोस्टमार्टम घटना होने के बाद लीपा पोती के नाम पे किस तरह से गड़बड़ी करती थी।
जी।
इसलिए वकील साहब जिस तरह से बताए हैं कि आवेदन देना है थाना पे, आप मेल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं, आपके घर में पुलिस जाएगी तो वीडियो रिकॉर्डिंग चालू करके जाएगी, कोई डायरी लिखाएगा, इन्वेस्टिगेशन होगा, किसी से पुलिस पूछताछ करेगी तो वीडियोग्राफी चालू रहेगी, बीच में बंद नहीं होगी। आपका गाड़ी का छापेमारी होगा दोस्तों तो वो भी वीडियो के, के, के कैमरा, मोबाइल कैमरा के सामने में वीडियोग्राफी के साथ होगा। पुलिस कोई भी एक्टिविटी करेगी जनता के साथ, चाहे वो इन्वेस्टिगेशन हो, छापेमारी हो, डायरी हो, तो वीडियोग्राफी अनिवार्य है। इसीलिए अपने आसपास नज़र रखिएगा। अगर पुलिस किसी भी तरह की गड़बड़ी करती है तो आपके हाथ में भी मोबाइल है, वीडियोग्राफी कीजिए। ठीक है वकील साहब, बहुत बहुत धन्यवाद आपको समय देने के लिए।
आपको भी और धन्यवाद, और ख़ास करके दर्शकों को भी बहुत बहुत धन्यवाद जो हमारी बात को इन्होंने सुना। और मैं दर्शकों से लास्ट में ये रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आप मौलिक अधिकारों के बारे में जागरूक होइए, पढ़िए लिखिए। संविधान में मौलिक अधिकार हम लोगों को दिया गया है और उसके रक्षक जो हैं हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट है। अगर ऐसा लगता है कि आपके अधिकार का हनन होता है तो आप हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के शरण में जा सकते हैं। धन्यवाद, नमस्कार।